Hi guys, this is Babita and welcome back to my channel The Divine Light of Tarot. Guys, आज का जो वीडियो है उसका टॉपिक आपने थंबनेल में देख ही लिया होगा कि हम किस टॉपिक को लेकर आज रीडिंग करने वाले हैं। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो ये है कि जिसने भी आपके ऊपर Black magic किया है या कर रहे हैं उनको क्या karma मिलेगा, ये हम इस रीडिंग के थ्रू देखेंगे। और अभी तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिए और पसंद आए तो लाइक ज़रूर करें, कमेंट ज़रूर करें। तो Black magic के बारे में मैं कई वीडियो डाल चुकी हूँ, आपने देखा ही होगा उसका लक्षण क्या होता है, क्यों किया जाता है, किसी को टोटली बर्बाद करने के लिए, किसी को टोटली। Black magic का मतलब होता है हम किसी को बुरे इंटेंशन से हम किसी का गलत काम करें या गलत करवाएं, तो उसका मतलब होता है Black magic. और वाइट मैजिक वो होता है जो कि हम अच्छा करने के लिए, अपना किसी का भी अच्छा करने के लिए जो भी हम करते हैं उसको हम वाइट मैजिक बोलते हैं। Black magic का मतलब यही होता है कि आप किसी का गलत कर रहे हैं उस मैजिक के द्वारा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि जिसने भी आपके ऊपर Black magic किया है उसको क्या karma मिलेगा, उसको, है ना। तो शफल करते हैं हम हमारे कार्ड्स को और देखते हैं जिसने भी आपके ऊपर Black magic किया है उनको क्या karma मिलेगा। जिसने भी आपके ऊपर Black magic किया है उनको क्या karma मिलेगा। जो भी इस रीडिंग को देख रहे हैं, अगर किसी ने उनके ऊपर Black magic किया है तो उनको क्या karma मिलेगा।
Bottom of the deck, the Fool. तो यहाँ पर हम हमारे सारे कार्ड्स, मून का card, 9 of cups, 8 of cups, sorry 8 of pentacles, king of cups, knight of swords, the hanged man, 4 of wands, ace of swords, page of wands, 8 of cups, 7 of pentacles. तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं आपकी राशियों की। तो यहाँ पर कप्स की एनर्जी बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। कर्क, वृश्चिक और मीन आपकी राशि हो सकती है। आपकी राशि जो है पेंटिकल्स एनर्जी भी दिखाई दे रही है, मीन्स वृष, कन्या और मकर आपकी राशि हो सकती है। तो अब हम बात करते हैं कि जिन्होंने भी आप पर Black magic किया है उनको क्या karma मिलेगा, क्या उनको सजा मिलेगी। karma मीन्स उनको क्या, जो उन्होंने बोया है वो क्या काटेंगे, ये हम देखेंगे। तो जिसने भी Black magic आपके साथ किया है, आपके जीवन में को खराब किया है, आपकी ज़िंदगी को खराब किया है अपने कर्मों के द्वारा, तो उनकी जो सजा होगी वो ये होगी कि जीवन में वो हमेशा उनको मृत्यु के पश्चात, जीवन में तो जीवन में, इस जीवन में और मृत्यु के पश्चात भी उनको ये सब चीज़ें भोगनी पड़ेंगी। मीन्स वे अपनी दुनिया तो खराब करेंगे ही, साथ साथ इस दुनिया के बाद भी उनको मोक्ष नहीं मिल पाएगा, उनको नरक ही मिलेगा, क्योंकि उन्होंने karma ही ऐसा किया है। साथ साथ यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि ये जो लोग हैं ये हमेशा अधर में लटके रहेंगे। यहाँ पर इनको हो सकता है मृत्यु के पश्चात इनको प्रेत योनि में जाना पड़े, इनको भूत पिशाच की योनि में जाना पड़े और इनको मुक्ति ना मिले। सबसे बड़ा karma तो इनको यही मिलेगा।
साथ साथ इनकी जो भी विशेष हैं, जो भी इच्छा करेंगे अपने जीवन में कि हमारा ये काम हो जाए, हमारा वो काम हो जाए, ईश्वर उनको कभी भी उन कामों को, उन इनकी इच्छाओं को फलीभूत नहीं करेंगे। इनकी जो इच्छाएं हैं वो अधूरी रह जाएंगी। जीवन में ये मेहनत करेंगे लेकिन उसको उसका फल नहीं मिलेगा। ये मेहनत करते रहेंगे, प्रयास करते रहेंगे, जिस भी काम में हाथ डालेंगे उसमें इनको लॉस और लॉस ही मिलेगा, घाटा ही मिलेगा। साथ साथ इनकी लाइफ में कभी भी स्टेबिलिटी नहीं रहेगी। जो इनको एक सुख मिलना चाहिए, जो इनको एक खुशी मिलनी चाहिए, वो इनको कभी भी नहीं मिलेगी। चाहे ये उस खुशी को प्राप्त करने के लिए कितना ही प्रयास करें, वो सब जो है चौपट हो जाएगा। जैसे कि सपोज ये सोचे कि मेरे घर में बहुत खुशियां रहें, सब कुछ रहे, हर खुशी हमको मिले, वो खुशी इनको नहीं मिल पाएगी। इनके दिल का एक ना एक कोना हमेशा खाली रहेगा। ये समझ नहीं पाएंगे कि इनके जीवन में क्या हो रहा है, क्यों इतना इतना प्रयास करेंगे खुश रहने के लिए, तब भी ये खुश नहीं रह पाएंगे। इनके घर में हो सकता है विवाद हो जाए, छोटे छोटे विवाद स्टार्ट हो जाएं। इनको अंदर से जो एक खुशी आनी चाहिए, एक आत्मा से जो एक खुश होना चाहिए, वो एक खुशी इनको जीवन में कभी भी नहीं मिलेगी। और इनके साथ हमेशा धोखा होगा। ये जिसके भी साथ अच्छा करेंगे उनसे इनको धोखा मिलेगा, उनसे इनको फ्रॉड मिलेगा, डिसेप्शन मिलेगा। और ये जिस भी चीज़ की इच्छा करेंगे, ये सालों साल उस इच्छा को पूर्ण होने का इंतज़ार करेंगे, बट वो इच्छाएं इनकी कभी भी पूर्ण नहीं होंगी। इनको हमेशा ऐसा लगेगा कि बार बार इनको ऐसा लगेगा कि मैं इतना अच्छा करता हूँ सबके साथ और मुझे बुराई क्यों मिलती है। इनको हर तरफ से बुराई मिलेगी, चाहे ये किसी के साथ कितना ही अच्छा कर ले। इनको एक संतुष्टि जो कहते हैं ना, वो संतुष्टि इनको कभी भी नहीं मिल पाएगी। हमेशा ये अपने घर परिवार से दूर जाना पसंद करेंगे, बट ये वहाँ पर फंसे रहेंगे। इनको कभी भी अपने परिवार से जो इनको सुख मिलना चाहिए वो सुख इनको कभी भी नहीं मिलेगा। अपने रिश्तों से इनको सुख नहीं मिलेगा।
और यहाँ पर इनको जीवन के अंत में हो सकता है कई महीनों जो है मृत्युशैया पर हो सकता है ये पड़े रहें। इनकी ऐसी बीमारी रहेगी कि ना ये इस दुनिया के रहेंगे या ना ये उस दुनिया के रहेंगे, ये बीच में लटके रहेंगे। ये इतने बीमार हो जाएंगे, इतने इस तरह की इनको बीमारी हो जाएगी जिसका कोई भी इलाज नहीं होगा। इस तरह का मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। यहाँ पर मुझे ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि हो सकता है इनका जो वंश है उसमें इनको पुत्र का अभाव हो, इनका जो वंश है उसको आगे जो है वो बढ़ ना पाए और इनको हमेशा ये लोग पुत्र सुख से वंचित रहें। इनके घर में ऐसा भी दिखाई दे रहा है कि या तो ये इनके संतान इनको प्राप्त ही ना हो बिल्कुल भी, और अगर हो तो उसमें पुत्रियां ही पुत्रियां हो, साथ साथ उनके घर में इनके परिवार में वंश चलाने वाला कोई ना हो, ऐसा भी मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। और भी हम कार्ड्स लेंगे और देखेंगे कि इनको क्या karma आगे मिलने वाला है, ये हम देखेंगे इन कार्ड्स के through. Cornucopia, angel of balance, sixth chakra archangel Metatron, first chakra archangel Michael and financial constant. Bottom of the deck storm warning. तो यहाँ पर इनके दिमाग में कभी भी सुकून नहीं मिलेगा, साथ साथ इनके जीवन में पैसे की हमेशा कमी रहेगी, साथ साथ इनकी लाइफ में जो एक बैलेंस होना चाहिए, एक जो तालमेल होना चाहिए जीवन में, वो तालमेल इनके जीवन में कभी भी नहीं रहेगा। साथ साथ इनका जो थर्ड आई चक्रा है कभी भी ओपन नहीं हो सकता, साथ साथ इनका फर्स्ट चक्रा, बेस चक्रा भी इनका कभी भी ओपन नहीं रहेगा, ब्लॉक ही रहेगा। थर्ड आई चक्रा भी इनका ब्लॉक रहेगा, क्योंकि इन्होंने जो बोया है वो तो इनको काटना ही पड़ेगा, चाहे वो कितना ही प्रयास कर लें, जीवन में कोशिश कर लें कि इनके जीवन में एक अबंडेंस रहे, एक सुख समृद्धि रहे, वो सुख समृद्धि इनके जीवन में कभी भी नहीं रहेगी। ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई दे रहा है। हमेशा इनको पैसे की कमी रहेगी। इनके घर में जो एक कहना चाहिए कि एक बैलेंस, एक सुख समृद्धि, एक एबंडेंस ग्रोथ होनी चाहिए इनके परिवार में। वो ग्रोथ इनके लाइफ में कभी भी नहीं रहेगी। साथ साथ इनके परिवार में झगड़े होते रहेंगे, झगड़े रहेंगे, क्योंकि इन्होंने किसी के जीवन को खराब किया है, तो उसका जो फल है इनको जीवन भर मिलता रहेगा। साथ साथ जीवन तो ये अपना खराब करेंगे, उसके बाद ये अपनी मृत्यु भी खराब करेंगे। तो ये थी रीडिंग। I hope ये रीडिंग आपको पसंद आई हो। पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए। Thank you so much for watching my video. Har Har Mahadev.